नमस्कार, वेब दुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। देशभर में अलर्ट, समुद्री या हवाई रास्ते से हमला कर सकते हैं आतंकी। सुरक्षा एजेंसियों ने छब्बीस ग्यारह मुम्बई हमले जैसे समुद्र के रास्ते आतंकवादी हमले और भाजपा कार्यालयों पर हमले की आशंका जताई है। सुरक्षा बलों से कहा गया है कि वे स्वतंत्रता दिवस के मौके पर ऐसे किसी भी प्रयास को विफल करने के लिए सतर्क रहे। गृह मंत्रालय ने यह भी आगाह किया है कि आतंकवादी हमला करने के लिए हवाई मार्ग का इस्तेमाल कर सकते हैं और हमले के लिए पैराग्लाइडरों का भी प्रयोग किया जा सकता है। मंत्रालय ने सुरक्षा बलों से कहा है कि वे ऐसे किसी भी गड़बड़ी के प्रयास और विशेष रूप से उच्च जोखिम वाले गणमान्य लोगों को निशाना बनाने वाले ऐसे किसी भी प्रयास को लेकर सतर्क रहे। झारखंड में ट्रक वैन की टक्कर, तेरह कांवड़ियों की मौत। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले में शुक्रवार सुबह एक पिकअप वैन और ट्रक के बीच हुए जबरदस्त टक्कर में छह महिलाओं समेत तेरह कांवड़ियों की मौत हो गई और ग्यारह अन्य घायल हुए। ये सभी पुरी में जलाभिषेक करने के बाद अपने घर लौट रहे थे। सरायकेला खरसावां के पुलिस अधीक्षक इंद्रजीत महथा ने बताया कि रांची से जमशेदपुर जा रहे ट्रक और जमशेदपुर से रांची आ रही वैन के बीच जिले के ईचागढ़ थाने के बारूदा में जबरदस्त टक्कर हो गई। इस हादसे में मारे गए सभी लोग बिहार के सीवान जिला के निवासी थे। मुख्यमंत्री रघुवर दास ने हादसे पर गहरा शोक व्यक्त करते हुए घायलों के इलाज की समुचित व्यवस्था करने का आदेश दिया है। राधे मां के कहने पर स्वर्ग में स्थान पाने की चाह ने ली सात की जान। गुजरात के भाजपा विधायक वासन अहीर ने सात लोगों की कथित आत्महत्या के मामले में राधे मां के खिलाफ जांच की मांग की है। अहीर ने गृह राज्य मंत्री रजनीकांत भाई पटेल और पुलिस महानिदेशक पी सी ठाकुर को एक पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने कच्छ की अंजार तहसील के निंगल गांव में एक ही परिवार के सात सदस्यों द्वारा कथित तौर पर आत्महत्या किए जाने के मामले की जांच की मांग की है। अहीर ने कहा कि मेरे निर्वाचन क्षेत्र में एक ही परिवार के सात सदस्यों को राधे मां ने दो अन्य लोगों की मदद से फुसलाया कि अगर वे एक करोड़ रुपए देकर उनके अनुयायी बन जाते हैं तो वह मौत के बाद उन्हें स्वर्ग में स्थान दिलाएगी। परिवार ने अपनी कृषि भूमि बेची और राधे मां को एक दशमलव पैंतीस करोड़ रुपए दिए, लेकिन उन्हें फिर एहसास हुआ कि वे ठगे जा चुके हैं, तब उन्होंने आत्महत्या कर ली।